नमस्कार मित्रों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel में। मैं रवि पांडे आपसे को कुछ बताना चाहता हूं। जी हां, ro aro की जो वैकेंसी है, जो कमिंग वैकेंसी है, उसमें आपका नाम कैसे दर्ज हो, उस हिसाब से मैं आपको बताने की कोशिश करूंगा। और यदि आपको अच्छा लगेगा तो आप वीडियो पूरा देखिएगा, यदि लगे कि हाँ मैं टाइम पास कर रहा हूं तो वीडियो आप यहीं बंद कर दीजिएगा, ना अपना टाइम किल मत करिएगा। तो उस पर चर्चा करने से पहले एक एग्जाम्पल, एक कहानी को हम लोग देखें। आप पूरे विश्व के जितने भी महासागर हैं या जितने भी देश हैं जहां मत्स्य उद्योग है, मछली का उद्योग है, उन सबसे में कॉमन है कि जहां पे ठंडी जल राशि, गर्म जल राशि मिलती है, वहां प्लैंकटन्स घास उगती है, मछलियां खाने आती हैं। लेकिन आपने देखा, जब आप उसको अच्छे से अध्ययन करेंगे तो मैं एक एग्जाम्पल शेयर करना चाहता हूं जापान को लेके, शायद आप इस चीज़ को सीखें और आप अपना नाम सफलता में दर्ज कराएं। जी हां, अब देखिए कि विश्व के सबसे ज़्यादा गहरी ट्रेंच या खाइयां कहां पाई जाती हैं? आप कहेंगे प्रशांत महासागर में पाई जाती हैं। मैं कहूंगा कि जब प्रशांत महासागर में खाइयां पाई जाती हैं तो जापान के लोग जो मछली के शौकीन हैं उनके वहां अत्यधिक कठिनाई होती है और स्वाभाविक है, जब वो जब जब वो मछली को पकड़ने जाते हैं तो मछलियां ज़्यादा गहराई में चली जाती हैं, लेकिन फिर भी उनका मत्स्य उद्योग और उनकी जो अपनी खुद की मछली खाने का जो शौक है वो कहीं से निर्यात नहीं, निर्यात आयात नहीं करते हैं, वह सेल्फ उसका प्रोडक्शन करते हैं। क्यों करते हैं? क्योंकि जहां चैलेंज होता है वहीं टेक्नोलॉजी होती है। जहां सपनों को पूरा करने का साहस होता है वहीं आप मेहनत करते हैं। वही व्यक्ति सपना पूरा करता है अपना जो सपना दिखता है। यदि आप सपना देखेंगे नहीं तो सपना पूरा होगा नहीं। तो वो दूसरे कि जापान के लोग ने एक नई टेक्नोलॉजी का इजाद किया। आज आधुनिकतम टेक्नोलॉजी मत्स्य उत्पादन में जापान के पास है, चूंकि उनके पास एक चुनौती थी। वो चुनौती क्या थी कि जापान ट्रेंच, अरे प्रशांत महासागर के जो ट्रेंच है, खासकर उत्तरी प्रशांत महासागर का जो ट्रेंच है वो सबसे गहरा था और यही चुनौती जापान के लोगों के पास थी। और आपके पास क्या है? आपके पास एक चुनौती है, वह चुनौती है 75% नंबर स्कोर करने का, चाहे वो पीटी हो चाहे वो मेंस हो। खासकर समीक्षा अधिकारी, सहायक समीक्षा अधिकारी की बात बात करने जा रहा हूं। अगर आप 75% का चुनौती स्वीकार करेंगे तो आप स्वयं से ऐसे टेक्नोलॉजी ईजाद करेंगे कि आप 75 को कर पाएं। लेकिन हां, उस 75 को करने के लिए आपको कुछ एथेंटिक बुक्स की जरूरत पड़ेगी।
अगर मैं कह दूं नहीं मेरे पीडीएफ से काम चल जाएगा आपका, तो सरासर आपके साथ अन्याय कर रहा हूं। मेरे पीडीएफ से काम नहीं चलेगा आपका, आपको अपना नोट स्वयं बनाना पड़ेगा, अपनी किताबें स्वयं पढ़नी पड़ेगी। यदि आप अपनी किताबें नहीं पढ़ सकते हैं, अपना नोट्स नहीं बना सकते हैं, तो आप दर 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 भटकेंगे इधर उधर। तो समय जाया न करते हुए मैं कुछ विशिष्ट किताबों पर आपको अध्ययन फोकस करना चाहूंगा, क्योंकि आपका चैलेंजिंग क्या है, आपकी गहराई क्या है, 75%। अगर आपको गोता 75% में लगाना है तो जापान की तरह आपको भी टेक्नोलॉजी इजाद करना पड़ेगा। वो टेक्नोलॉजी आपका खुद का बनाया हुआ नोट्स होगा, और जो क्लास नोट्स आप देखते हैं इधर उधर वो तो होगा ही, लेकिन सबसे अधिक काम आएगा तो वो आपका अपना नोट्स काम आएगा। मित्रों, पहली दफा हम बात करेंगे हिस्ट्री के बारे में। याद रखिएगा यह वीडियो दो पार्ट में होगा, यह वीडियो ज्यादा बड़ा हो जाएगा तो आपके लिए जो उतना, अ, मुनासिब नहीं होगा। आज हम बात करेंगे हिस्ट्री के बारे में। हिस्ट्री के बारे में आप जो है प्राचीन भारत के लिए बड़ी समस्या है कि क्या पढ़ें, तो प्राचीन भारत के लिए आप एस के पांडे पढ़ें और जो और उससे नोट्स तैयार करें, एक रीडिंग दो रीडिंग करें। अगर आप एस के पांडे नहीं पढ़ना चाहते हैं, आप चाहते हैं कि हमें तीन बुक्स न पढ़ना पड़े, तो आपके लिए एक ब-, एक बुक्स आती है किरण पब्लिकेशन की इंडियन हिस्ट्री, आप वो पुस्तक ले लें, उसमें आपका एंशिएंट भी तैयार हो जाएगा, मिडुअल भी तैयार हो जाएगा, मॉडर्न भी तैयार हो जाएगा। तो Kiran publication is very very good books for history. अब प्रश्न होता है भूगोल को लेकर, तो भूगोल के बारे में क्योंकि एक अच्छा खासा पुस्तक क्वेश्चंस यहां से पूछे जाते हैं, तो भूगोल को लेकर जो आपकी रणनीति रहेगी वह रणनीति रहेगी कि आप इंडियन ज्योग्राफी और वर्ल्ड ज्योग्राफी मतलब कि फिजिकल, इसके लिए 11-12 की डॉक्टर खुल्लर की किताब आती है, उसको आप परचेस कर लें। इससे बाहर भूगोल पूछा नहीं जाता है, यही दोनों आपके काम आ जाएगा। यदि आप इसको नहीं पढ़ना चाहते हैं, एक समग्र अध्ययन चाहते हैं, तो आपके पास एक बुक का नाम है, उस पुस्तक का नाम है महेश वर्णवाल, आप उसको अध्ययन कर लें। 10 पुस्तकों को पढ़ने के बजाय एक पुस्तक को आप 10 बार पढ़ें। रह गई बात साइंस की, तो साइंस के लिए आपके पास सबसे सफिशिएंट होगा लूसेंट साइंस। याद रखिएगा लूसेंट gk नहीं, लूसेंट साइंस की जो किताब आती है उसको आप अध्ययन करिएगा। पॉलिटी के लिए सबसे बेस्टम बेस्ट बुक पड़ेगा परीक्षा वाणी का राजव्यवस्था।
और करंट में क्या पढ़ें, इसके लिए हम एक वीडियो बनाएंगे, उसको कैसे कवर करें, और मेरा क्लास भी चलेगा ro aro को लेकर। और hindi में क्या पढ़ें उसके लिए हम लोग नेक्स्ट वीडियो बनाएंगे। और शुभ का, मेरी शुभकामनाएं आपके साथ हैं। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।